यहाँ पर एक और प्रश्न को देखना है। दो समीकरण है हमारे पास और दोनों समीकरणों को किस विधि से हल करना है? प्रतिस्थापन विधि से हल करना है। देखते हैं कुछ नया निकल के आएगा इसमें। तो देखो यहाँ पर जो प्रश्न है, पहला समीकरण है two x plus three y बराबर नौ, दूसरा समीकरण है four x plus six y बराबर अट्ठारह। तो वही काम करना है अपने को, क्या करना है? सबसे पहले समीकरण एक से काम करना है। लिखेंगे समीकरण एक से। समीकरण एक क्या दिया है? दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर नौ। करना क्या हमको? या तो x सिर्फ x बराबर चाहिए या तो सिर्फ y बराबर चाहिए। तो अपन क्या करते हैं, यहाँ से x का मान निकालते हैं, यानी x बराबर लिखते हैं। तो ये हो जाएगा टू एक्स और ये थ्री वाई प्लस में है तो मतलब नाइन, और इसको अगर शिफ्ट करें इधर तो ये हो जाएगा माइनस का थ्री वाई। देन अगर हम यहाँ से दो और एक्स के बीच में गुना का चिन्ह है, अगर एक्स बराबर लिखेंगे तो ये होगा नाइन माइनस थ्री वाई और बट्टे में यहाँ पर आ जाएगा दो। ठीक है, ये दो आ जाएगा। इसको मान लेते हैं अपन इक्वेशन नंबर थर्ड। हालांकि इसकी जरूरत इस प्रश्न में नहीं पड़ने वाली है, लेकिन मान लिए। समीकरण क्या है? दो। अब ये जो x का मान हमने निकाला है ना, ये वाला, इसको हमको रख देना है समीकरण दो में। तो समीकरण दो में x का मान रखने पर आ जाओ, समीकरण दो क्या है हमारे पास? Four x plus six y बराबर एटीन। आ जाओ, x के जगह पर ये फोर का फोर हो गया, x के जगह पर क्या रखना है? नाइन माइनस थ्री वाई और बट्टे में टू प्लस सिक्स वाई बराबर अठारह। ठीक है, क्योंकि सिर्फ यहाँ पर x के जगह पर ही हमने नाइन माइनस थ्री वाई बट्टे टू रखा है और किसी भी मान के साथ छेड़छाड़ नहीं करना है। अब आ जाओ, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या होगा, देखो दो दूनी चार, ये तो कट जाएगा। अब का यहाँ पर गुना करेंगे, दो नम्मा अठारह और यहाँ से तीन दूना माइनस छः वाई प्लस ये हो जाएगा छः वाई और बराबर अट्ठारह। देखो छः वाई से छः वाई कट गया और यहाँ पर अट्ठारह बराबर अट्ठारह आ रहा है। ठीक है, यहाँ पर क्या आ रहा है कि एक्स वाई ही यहाँ से गायब हो गया, कुछ नहीं मिल रहा है यहाँ पर, ना ही एक्स मिल रहा है ना ही वाई मिल रहा है। जब ये सिचुएशन जब तुम्हारे सामने आ जाए ना, इसका मतलब जो समीकरण दिया हुआ है दोनों समीकरण सेम समीकरण है और इस समीकरण का एक्स और वाई के लिए अनेक हल होते हैं। अगर इस प्रकार से आ जाए तुम्हारे पास, अगर सोल्व करो, या तो एक्स का मान निकालने के लिए जाओ या तो वाई का मान निकालने के लिए जाओ, लेकिन दोनों तरफ एक्स खत्म हो जाए, वाई जैसे कि यहाँ पर देखो वाई, वाई आया, वाई ही गायब हो गया, वाई का मान निकालना था लेकिन वाई तो है ही नहीं यहाँ पर। अगर इस प्रकार से सिचुएशन आ जाए, कंडीशन आ जाए, स्थिति आ जाए, तो इसका मतलब समीकरण सेम समीकरण है और उसके अनेक हल होने वाले हैं। तो एक और प्रश्न है और इस प्रश्न को हम यहाँ पर हल करके देखते हैं कि किस विधि से, प्रतिस्थापन विधि का प्रयोग करके हल करेंगे और देखेंगे कि इस प्रश्न में हमारे साथ क्या निकल के आ रहा है। देखो आपको यहाँ भी कुछ नई बातें आने वाली है, देखो समझो और आगे बढ़ो। यहाँ पर जो दो समीकरण है, हमने क्या सिखाया है, हमने सिखाया है लिखो समीकरण एक से, समीकरण एक से या तो x बराबर ज्ञात कर लेना है या फिर y बराबर ज्ञात करना है। तो समीकरण एक है हमारे पास x plus two y minus four बराबर ज़ीरो। सबसे पहला काम क्या करो, सबसे पहला काम तो इस फोर को शिफ्ट कर लो इधर, तो x plus two Y और बराबर में ये क्या हो गया फोर। पहली बात, पहली बात तुमको ये पता चल गया। चलो दूसरी बात क्या करना है, अब क्या करना है, इस फोर टू वाई को शिफ्ट कर देते इधर, टू वाई प्लस में है दूसरी तरफ जाके माइनस में हो जाएगा, ये होगा फोर माइनस का टू वाई। ये दो काम हमने कर लिया। इसको अपन मान लेते हैं समीकरण नंबर तीन। तो ये समीकरण नंबर तीन x का मान हमको दे करके जा रहा है। अब ये जो x का मान निकला है ना, इसको समीकरण दो में रखना है। किस समीकरण में, इस वाले समीकरण में रखना है। तो लिखेंगे समीकरण दो में x का मान रखने पर, तो आ जाओ समीकरण दो है हमारे पास two x plus four y minus बारह बराबर में ज़ीरो, ये दिया हुआ है। तो यहाँ पर मान क्या रखना है हमको, x बराबर रखना है हमको क्या, दो का दो होगा और दो एक्स का मतलब होता है दो गुने एक्स, दो गुने एक्स के जगह पर रखना है हमको फोर माइनस टू वाई और प्लस में फोर वाई और माइनस में बारह बराबर में ज़ीरो। देखो गौर से यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो यहाँ से चार दूनी आठ हो जाएगा, ये आठ आ गया, माइनस दो दूनी माइनस चार वाई हो जाएगा, प्लस चार वाई हो जाएगा, और इस बारह को अपन इधर शिफ्ट कर लेते हो तो ये बराबर में हो जाएगा बारह, ठीक है, माइनस है दूसरी तरफ जाकर हो जाएगा प्लस। चार वाई से चार वाई कैंसिल हो गया, यहाँ से निकल रहा है आठ बराबर बारह। अब देखो आठ बराबर बारह सही है क्या, नहीं सही है ना, बिल्कुल भी सही नहीं है। और y यहाँ भी खत्म हो जा रहा है, देखो y यहाँ भी खत्म हो रहा था और y यहाँ भी खत्म हो रहा है, लेकिन फर्क है यहाँ पर दोनों तरफ बराबर आ रहा है, दोनों तरफ यदि बराबर आ जाएगा तो हल अनेक है और y खत्म हो गया या x खत्म हो गया है ही नहीं, और दोनों तरफ बराबर नहीं है तो ऐसे समीकरण का कोई भी हल नहीं होगा, कोई हल नहीं होगा। बस यही समझना था अपने को। तो ये हो गया तुम्हारा दो चर वाले रैखिक समीकरण को युग ये प्रतिस्थापन विधि से कैसे हल करते हैं और किस किस प्रकार का हल आ सकता है, किस किस प्रकार की समस्याएं तुम्हारे साथ आ सकती है, ये सारी बातें हमने इस वीडियो में की है, ठीक है। तो नोट कर लेना और फिर देखेंगे अगले वीडियो में अध्याय को।